नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आप सभी लोग जानते हैं कल मैं जो है हिं, हिंदी के संधि संधि चैप्टर की शुरुआत मैंने किया था। संधि का पहला लेक्चर आपने बहुत ही बेहतर तरीके से पढ़ा होगा और उसके बेसिक्स को बहुत ही ईमानदारी से आप लोग इत्मीनान से पढ़े होंगे और समझ में आ गया होगा कि संधि होता क्या है और संधि की बेसिक क्या होती है। आज संधि की दूसरी क्लास है और इस क्लास में हम जो है स्वर संधि के जो तीन आगे के संधि बचे हुए थे, मैंने पहली क्लास में दीर्घ स्वर संधि और वृद्धि स्वर संधि को बेहतर तरीके से बताने का प्रयास किया था और सिखाने का प्रयास किया था। उम्मीद है कि आप सभी लोग पहली क्लास को ज़रूर देखे होंगे और उसे देख करके ही दूसरी क्लास को देखिएगा, तभी जाकर के यह दूसरी क्लास और भी बेहतर तरीके से समझ में आएगी। ठीक है, तो आज हम जो है आगे की जो तीन मतलब कि तीन दीर्घ स्वर संधि में तीन संधि बच जाते हैं, जो यण स्वर संधि है, गुण स्वर संधि है और अयादि स्वर संधि है, इन तीनों की बात करेंगे और बेहतर तरीके से आपको समझाने का प्रयास करेंगे। फेस वाली वीडियो किसी कारणवश नहीं जा पा रही है तो उसके लिए आप मैनेज करिएगा, आगे से जाएगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। उसके पहले हम कहेंगे कि अगर आप चैनल पर पहली बार आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। ठीक है, यह सभी कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। आगे मैं बताऊंगा बेहतर तरीके से और भी बेहतर आपको कैसे करना है। ठीक है, संधि को पढ़ाने के बाद इसके इस पर मतलब कि इस पर महत्वपूर्ण कुछ क्वेश्चन भी मैं कराऊंगा जिससे आपको संधि बेहतर तरीके से क्लियर हो जाए। ठीक है, और वह क्वेश्चन का जो होगा वो प्रैक्टिस जो है लाइव सेशन में रखा जाएगा। चलिए आज बात करते हैं सबसे पहले संधि की, जिसे हम कहेंगे गुण स्वर संधि। मित्रों, गुण स्वर संधि होता क्या है, सबसे पहले इसके हम नियम की बात करते हैं। ठीक है, मैंने नियम जो है आपको इसमें बेहतर तरीके से पीडीएफ में लिख दिया है और इस पीडीएफ को हम जो है आपको टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल करा देंगे, आप वहां से भी पीडीएफ को पढ़ सकते हैं। ठीक है, गुण स्वर संधि में होता क्या है, नियम क्या है। यदि आया आ के बाद, एक बार नियम को पढ़ लीजिए, उसके बाद हम समझाने का प्रयास करते हैं। यदि आया आ के बाद ह्रस्व या दीर्घ ई उ री, ह्रस्व या दीर्घ ई उ री आए तो ई का ए हो जाता है। क्या हो जाता है? ई का ए हो जाता है, उ का ओ हो जाता है और री का अर हो जाता है। ठीक है, समझिएगा इस इस चीज़ को कैसे आप समझेंगे, अब हम बताने का प्रयास करते हैं। जैसे देखिएगा, अगर जो है यहाँ पर थोड़ा सा साइज हम इसका लो कर लेते हैं। ठीक है, चलिए देखिए, यदि आपको जो है सबसे पहले जो मैंने संधि के बेसिक्स में बताया था कि जो संधि हम करते हैं वो प्रथम शब्द के आखिरी वर्ण में करते हैं। तो प्रथम शब्द का जो आखिरी वर्ण है मित्रों, या तो वह सॉरी या तो वह आ आएगा या तो वह आ आएगा, ठीक है। प्रथम शब्द का आखिरी वर्ण आ या आ में से इन्हीं दोनों में से कोई एक आएगा, ठीक है। इस बात को आप ध्यान, ध्यान रखिएगा। आगे जो प्राप्त होगा वह ई, उ, री, री, इन चारों में से री वर्तमान के समय में तो स्वर नहीं है, हिंदी में इसका प्रयोग नहीं होता है, लेकिन ई, उ, री का प्रयोग होता है। यदि आ या आ के बाद ई, उ, री या ए ह्रस्व या दीर्घ, मतलब छोटी ई या बड़ी ई आ जाए, छोटा उ या बड़ा उ आ जाए, छोटी री या बड़ी री आ जाए, तब ई का जो है इसका ई का ए हो जाता है। क्या हो जाता है? ए, ठीक है। उ का जो है मित्रों क्या हो जाता है? ओ हो जाता है, ठीक है, उ का ओ हो जाता है। उसके बाद री की बात करें तो री का मित्रों अर हो जाता है, ठीक है, री का अर हो जाता है। उम्मीद है कि आप समझ पाए होंगे कि प्रथम शब्द के आखिरी वर्ण आ या आ होना चाहिए, यह अनिवार्य है। और दूसरे शब्द का पहला वर्ण इनमें से कोई होना चाहिए, ई, उ, री या री, ह्रस्व हो या दीर्घ हो, इनमें से कोई होना चाहिए, तब जाकर के आपका गुणस्वर संधि वाला नियम फिट होता है, ठीक है। चलिए उदाहरण के माध्यम से समझाने का प्रयास करते हैं। मैंने उदाहरण अच्छे खासे लिए हैं। सबसे पहला उदाहरण आपके सामने है सुरधन इंद्र। क्या लिखा गया है? सुरधन इंद्र। अब देखिएगा सुर में पहला आखिरी वर्ण क्या है, आप देखेंगे सुर में जो है आखिरी वर्ण अ लिखा गया है। क्या लिखा गया है? अ लिखा गया है। और यहाँ पर इंद्र में, इंद्र में जो पहला वर्ण है वो ई है। क्या है? ई। इन दोनों को मिला करके अ, आ, आया आ के बाद ई आएगा तो क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। इसे तो आप समझ रहे हैं। अब ए आ और ई मिल करके ए का निर्माण कर रहे हैं तो हो जाएगा सुर धन ए धन इंद्र। क्या हो जाएगा? धन इंद्र, ठीक है। तो आपको इसे आप कैसे लिखेंगे? आप इस तरीके से लिखेंगे नहीं सुर ए इंद्र, तो आप जो ए लिखा गया है इसे हम यहाँ पे मात्रा चढ़ा देते हैं। जब मात्रा चढ़ाएंगे तो हो जाएगा भैया सुरेंद्र, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ पाए होंगे किस तरीके से मात्रा चढ़ाया गया है और किस तरीके से आगे के पूरा डिस्क्रिप्शन किया गया है, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं परम धन ईश्वर। परम धन ईश्वर, परम में आखिरी वर्ण क्या है? आखिरी वर्ण अ है। क्या है? अ है। यहाँ देख रहे हैं अ है और यहाँ पर बड़ी ई है, ठीक है, बड़ी ई। आ या आ के बाद, आ या आ के बाद छोटी ई आए चाहे बड़ी ई आए, तब भी हमेशा किसका निर्माण होगा? तब भी हमेशा ए का ही निर्माण होगा। तो परम धन ईश्वर मतलब परम ईश्वर, परम धन ए धन ईश्वर, परमेश्वर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परमेश्वर हो जाएगा, ठीक है। कल मैंने जब संधि की बेसिक में पढ़ा रहा था तो उसमें मैंने आपको बताया था कि आपको ध्यान ये देना है कि जब भी आप संधि विग्रह करिए तो संधि विग्रह करते समय जो दोनों शब्द आपके बीच आते हैं उन दोनों शब्दों का अर्थ निकलना चाहिए। अगर दोनों शब्दों का अर्थ नहीं निकलता है तो समझ लीजिए कि गलती कर रहे हैं, तब समझ लीजिएगा आपका संधि विग्रह गलत हो रहा है। अर्थ निकलना चाहिए। अब जैसे यहाँ पे राकेश का जो संधि विच्छेद है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखिएगा, Very very important. Rakesh, Rakesh का जो संधि विच्छेद है वो है राका धन ईस। राक धन ईस नहीं है, राका धन ईस है। राका का मतलब क्या होता है मित्रों? चंद्रमा।
राका का मतलब होता है चंद्रमा, ठीक है। राकेश का मतलब होता है चंद्रमा, ठीक है। राकेश का पूरा पूरा मतलब चंद्रमा निकाल देते हैं, लेकिन राका का मतलब भी चंद्रमा ही होता है, ठीक है। चंद तो समझिएगा कि इसे आप इंपॉर्टेंट लगा के याद रखिएगा, राका धन ईस बराबर राकेश, ठीक है। आगे बात करते हैं सुरधन ईस, यहाँ भी अ है, ई मिल करके ए का निर्माण कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ भी अ है, वीरधन उचित, यहाँ पर अ है, यहाँ पर उ है, तब आप देख रहे हैं आ के बाद उ आ रहा है तो इसका किसका निर्माण हो जाएगा, आ के बाद जब उ आ जाएगा तो निर्माण हो जाएगा ओ का, ठीक है। आ के बाद जब उ आ जाएगा, चाहे छोटा आ आए चाहे बड़ा आ जाए, तो निर्माण हो जाएगा ओ को, ठीक है। यहाँ पर देखिए वीरधन उचित, वीरोचित, महाधन उत्सव, महोत्सव, महाधन ऊर्मी, इसे ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। महाधन ऊर्मी है, कहीं कहीं पर आपको फंसाने के लिए आपके पेपर में उर्मी लिख देता है, ठीक है। तो उर्मी नहीं है, ध्यान रखिएगा, यह ऊर्मी है। क्या है? ऊर्मी है, ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैं लगा दे रहा हूं, इसे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। महाधन उर्मी, ऊर्मी क्या है? ऊर्मी, महोर्मी, समझ में आया? चलिए आगे बात करते हैं, कुछ उदाहरण मैंने और लिया है। उदाहरण क्या है? देवधन ऋषि, क्या है? ऋषि, देवधन ऋषि। वह में, देव में आखिरी वर्ण क्या आ रहा है? आप देख रहे हैं देव में आखिरी वर्ण आ आ रहा है। अब यहाँ पर जो पहला शब्द है, यहाँ पर जो पहला वर्ण है, मैं शब्द बोल दे रहा हूँ, यहाँ पर पहला वर्ण है री। इन दोनों का मेल क्या हो जाएगा मित्रों? इन दोनों का मेल हो जाएगा अर। क्या हो जाएगा? अर हो जाएगा, ठीक है। आप देख रहे हैं इन दोनों का मेल अर हो जाएगा। तो आप देखेंगे तो ये किस तरीके से बनेगा, देव धन अर क्या हो जाएगा? देव धन अर धन ऋषि, क्या हो जाएगा? देव धन अर धन ऋषि। तो आप इसे जब मिला करके पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे भैया? आप इसे मिलाएंगे तो आप देवर्षि पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? देवर्षि पढ़ेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं इसी तरीके से इसका भी होगा। किसका? आप आगे जो देख रहे हैं भाई, महाधन ऋषि, महाधन ऋषि क्या हो जाएगा? महर्षि। नवधन उढ़ा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट करके ध्यान रखिएगा, नवधन उढ़ा मतलब नवोढ़ा, ठीक है। यहाँ पर उ है, सॉरी यहाँ पर अ है, आखिरी वर्ण क्या है? अ। यहाँ पर आखिरी पहला वर्ण क्या है? उ। उ है, ध्यान रखिएगा, उढ़ा नहीं है, ऊढ़ा है। तो अ और उ मिलकर के क्या, किसका निर्माण हो जाएगा भैया? यहाँ पर ओ का निर्माण हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं समझ पाए होंगे गुण स्वर संधि कैसे होता है। यदि आ या आ के बाद ह्रस्व या दीर्घ, चाहे छोटी ई आए चाहे बड़ी ई आए, छो, चाहे छोटा उ आए चाहे बड़ा उ आए, चाहे छोटी री आए बड़ी री आए, ठीक है। तो ई का क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, ई का ए हो जाएगा, उ का ओ हो जाएगा, री का अर हो जाएगा। बस यही है गुण स्वर संधि, ठीक है, री का अर, ठीक। चलिए उम्मीद करता हूँ गुण स्वर संधि आपने देख लिया है। आप घबराइएगा मत, मैंने इसका जो है प्लान बनाया है कि मैं आपको जो है क्वेश्चन आंसर के माध्यम से जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसके मतलब कि होंगे तो मैं उसे कराने का प्रयास भी करूंगा, ठीक है। यण स्वर संधि की बात करते हैं, अगला जो आपके पास है यण स्वर संधि क्या है, इसे पहले नियम सब पढ़ लीजिए, उसके बाद बताते हैं। यदि ह्रस्व या दीर्घ ई उ री, ठीक है, ई उ री, अब वहां पे आया आ के बाद आता था, लेकिन यहां पे ई उ री के बाद कोई असमान स्वर आए। असमान का मतलब क्या है, ई के बाद, ई के बाद आप असमान का मतलब ई के बाद ई नहीं आना चाहिए, ई के बाद आ आना आ जाए, ई के बाद उ आ जाए, इस तरीके से आना चाहिए। अर्थात ई के बाद असमान स्वर आना चाहिए, इसके समान कोई स्वर नहीं आना चाहिए, ठीक है। ई के बाद कोई असमान स्वर आए तो ई का क्या हो जाएगा, या हो जाएगा, उ का व हो जाएगा, री का र हो जाएगा, ठीक है। तो यण स्वर संधि में क्या होगा, ई का य, उ का व, री का र। अगर आपको नहीं पता चलता है, दिक्कत होती है याद करने में, तो एक दो बार वीडियो को देखिएगा, आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके उदाहरण पर आते हैं, उदाहरण से आपको अच्छी तरीके से समझाने का हम प्रयास करते हैं। देखिए यहां पर लिखा गया है यदि धन अपि, क्या लिखा गया है, यदि धन अपि। यहां पर यदि में देखिए, यदि में, यदि में समझिएगा, यदि में जो आखिरी वर्ण है वो है छोटी ई, इसे हम ह्रस्व ई कहते हैं। और यहां पर जो पहला वर्ण है अपि में, यहां पर है छोटा अ, क्या है, छोटा अ। आप देख रहे हैं कि परिभाषा लिखा गया है यदि ह्रस्व या दीर्घ ई उ री के बाद कोई असमान स्वर आए, अर्थात ई के बाद असमान स्वर क्या है, अ है, और इन दोनों का मेल क्या हो जाएगा, इन दोनों का मेल हो जाएगा या, क्या हो जाएगा, या। ई के बाद कोई असमान स्वर आ आ गया तो ई और आ का मेल या हो जाएगा। इसी तरीके से यदि धन अपि बराबर क्या हो जाएगा, यदि धन अपि बराबर क्या हो जाएगा, आप समझ सकते हैं, इस तरीके से हो जाएगा यदि धन य धन अपि, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा यदि धन अधन अपि, ठीक है। क्या हो जाएगा, इसे जब आप मिला के पढ़ेंगे तो यद्यपि हो जाएगा, ठीक है। समझने का प्रयास करिएगा, ये समझने वाली चीज ही है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अत्यल्प, अतिधन अल्प। आपसे एक एक चीज मैं आपको और बता दूं, जैसे आपके सामने टीईटी में जो है उपसर्ग का क्वेश्चन एक आया, आपसे कहा गया कि अत्यंत, क्या लिखा गया, अत्यंत, अत्यंत में उपसर्ग बताइए। अब अत्यंत में काफ़ी लोग अ उपसर्ग लगा के चले आए। उपसर्ग क्या होता है, ऐसे शब्द जो, ऐसे शब्द जो, ऐसे शब्द, शब्द का मतलब कि शब्द का भाग जो शब्द के पहले आकर के शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, वही उपसर्ग कहलाते हैं। अब समझिएगा कि अत्यंत में अ उपसर्ग नहीं है, इसे सबसे पहले हमें चेंज करना है, किसमें, संधि विग्रह करना है। हम करेंगे इसका जब संधि विग्रह तो हो जाएगा अतिधन अंत, क्या हो जाएगा, अतिधन अंत हो जाएगा। तो जो इसका उपसर्ग होगा मित्रों ना, वो पहला होगा अति उपसर्ग होगा, ठीक है। आपका एक क्वेश्चन 2023 में जो इक्कीस मतलब वाला 2022 वाला जो पेपर हुआ 23 जनवरी को, उसमें पूछा गया कि अत्यंत में कौन सा उपसर्ग है, तो अति उपसर्ग है। समझने का प्रयास करिएगा। इसी तरीके से अतिधन अल्प है, यहाँ पर ई और अ मिलकर के या का निर्माण करेंगे, अत्यल्प हो जाएगा, ठीक।
नदी धन अंबु की बात करें, यहाँ पर छोटी ई है, यहाँ पर, यहाँ पर बड़ी ई है, यहाँ पर अ है, तो दोनों मिलकर के या का निर्माण करेंगे। इत्यादि, इति धन आदि, अतिधन आचार, अत्याचार, विधन आप्त। यहाँ पर देखिएगा विधन आप्त है, ये वीवीआई लगा दीजिएगा। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, कई बार पूछा गया है, वीवीआई कर लीजिएगा, विधन आप्त बराबर व्याप्त। यहाँ पर देखिएगा परिधन आवरण, यहाँ पर ई है, यहाँ पर ई है और यहाँ पर आ है, ठीक है। तो ई और आ का मेल क्या हो जाएगा, या हो जाएगा। ई के बाद, ई के बाद जब बड़ा आ आ गया तो ई का क्या हो जाएगा, यह तो हो जाएगा, अभी तो आपने समझा। तो परिधन आवरण पर्यावरण, प्रतिधन युक्त क्या हो जाएगा, प्रत्युक्त हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर क्या मैंने लिखा है, यहाँ पर लिखा है सुधन अल्प। सुधन अल्प क्या हो जाएगा, यहाँ पर उ है, यहाँ पर क्या है, उ है, और यहाँ पर अ है। उ का क्या हो जाता है, उ का ओ, उ का व हो जाता है, ठीक है। उ का क्या हो जाता है, व हो जाता है। तो सुधन अल्प मतलब स्वल्प, क्या हो जाएगा, स्वल्प, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आ गया होगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, और कुछ उदाहरण मैंने लिखे हैं, इसे भी आप देख लीजिएगा। मातृधन इच्छा, क्या लिखा है, मातृधन इच्छा। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर री है, ठीक है, यहाँ पर री है और यहाँ पर ई है, ठीक है, यहाँ पर ई है। री के बाद असमान स्वर आ रहा है, री के बाद असमान स्वर आ रहा है कि नहीं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अर हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बताइए, आप कहेंगे हाँ हाँ हो जाएगा, ठीक है। तो मातृधन इच्छा बराबर मातृच्छा, ठीक है। री का अर नहीं होता है, यहाँ पर र हो जाता है। री का अर तो गुण स्वर संधि में होता है, यहाँ पर र हो जाएगा। मातृधन इच्छा मातृच्छा, पितृधन इच्छा पितृच्छा। री का र, अर नहीं, मैंने अर बोल दिया, री का र पितृच्छा। अनुधन एषण, उ का व अन्वेषण। वधुधन ऐश्वर्य, उ का व वध्वैश्वर्य। अनुधन एषण, वही दोबारा से लिख दिया गया। लघुधन आदि लघ्वादि, क्या हो जाएगा, लघ्वादि, उ का व। अतिधन औचित्य, ई का य अत्यौचित्य, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं समझ पाए होंगे। एक दो बार वीडियो को देखिएगा, उम्मीद करता हूं अच्छे तरीके से समझ पाएंगे और याद करने का थोड़ा सा प्रयास करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अयादि स्वर संधि। किसकी बात करते हैं, अयादि स्वर संधि। अयादि स्वर संधि हम, हम तो मानते हैं कि स्वर संधि में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वह अयादि स्वर संधि ही होता है। तो समझने का प्रयास करिएगा कि अयादि स्वर संधि का परिभाषा क्या है, ठीक है। परिभाषा देखिएगा, यदि ए आई ओ औ के बाद, यहाँ पर क्या है, ए आई ओ औ के बाद कोई असमान स्वर आए तो ए का आय, ऐ का आय, ओ का अव, औ का आव हो जाता है। भाई आप ठ-, अ, अ, देसिया भाषा में पढ़ेंगे, ए का हम, हम लोग जब बचपन में थे तो ऐसे पढ़ते थे, आय आय ओ आओ, ठीक है, इस तरीके से हम लोग पढ़ते थे। बहुत ही, अ, बेहतर तरीके से नहीं बोल पाते थे। जब ठेठुआ भाषा में बोलते थे तो इसी तरीके से बोलते थे, वैसे ही आप समझ लीजिएगा। अयादि स्वर संधि में क्या होता है, अयादि स्वर संधि में ए आई ओ औ के बाद, ए आई ओ औ के बाद कोई असमान स्वर आता है। असमान का मतलब ए आई के बाद ओ समान ओ स्वर नहीं आना चाहिए, उसके अतिरिक्त तो कोई भी आ जाए चलेगा, ठीक है।
तो ए का अय, ए का अय, यहाँ पर मैंने लिखा है, यहाँ पर देखिए ए का अय, ठीक है, यहाँ पर देखिए अय का आय, ओ का औ, औ का आ हो जाता है, ठीक है। चलिए उदाहरण से समझने का प्रयास करिए, उदाहरण बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने दिया है। और हमें, हमें लगता है कि अगर आपके, आप जो है UPTET की तैयारी कर रहे हैं, बीएड, बीटीसी, किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो अगर स्वर संधि में सबसे ज़्यादा कुछ पूछा जाता है, या तो यण स्वर संधि पूछा जाता है या तो अयादि स्वर संधि पूछा जाता है। वैसे तो पाँच के, पाँच के पांचों स्वर संधि इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन यहाँ से ज़्यादा बार पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए देखिए, से में क्या है, से में से, से धन अन बराबर शयन लिखा गया है। से में आखिरी वर्ण आ रहा है ए, से में आखिरी वर्ण क्या आ रहा है, ए आ रहा है। और यहाँ पर अन में पहला वर्ण क्या आ रहा है, आ आ रहा है, क्या आ रहा है, अ। ए के बाद जो है असमान वर्ण आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आप कहेंगे भैया आ रहा है। अगर ए के बाद अ आ जाता या ए आ जाता तो कहते तो समान वर्ण आ गया तो, तो नहीं लागू होता, ठीक है। ए के बाद अ आ रहा है, अर्थात यहाँ पर ए का क्या हो जाएगा, आय हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आय हो जाएगा। तो यहाँ पर ए हट जाएगा, ए, ए हट जाएगा, स यन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स यन। समझने का प्रयास करिए और अगर नहीं समझ में आता है तो आंख बंद करिए, उसके बाद समझिए, थोड़ा सा इत्मीनान करिए, भरोसा दिखाइए Nishant ज्ञान के ऊपर, हमारे ऊपर भरोसा दिखाइए और पढ़ने का और दिमाग को खोल करके पढ़ने का प्रयास करिए, ठीक है। चलिए अगला बात करते हैं। आगे आपके सामने उदाहरण लिखा गया है, क्या दिया है देखिए, गय धन इक, यहाँ पर अंतिम में क्या है, पहला क्या है, अय, क्या है, अय। अब अय के बाद जो है ई आ रहा है। आप कहेंगे भैया अय के बाद जब ई आएगा तो अर्थात इसमें जो है अयादि स्वर संधि होने वाला है। क्यों? क्योंकि ए आई ओ औ के बाद असमान स्वर आ गया। असमान स्वर मतलब अय के बाद ए आई नया आए, बस वही मान लीजिए, है ना। तो अय का क्या हो जाएगा, अय का जो है आय हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अय का आय हो जाएगा। तो यहाँ पर गए, यहाँ पर ग हो जाएगा, यहाँ पर आय हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर क हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क। तो हो जाएगा ग आ य क। क्या हो जाएगा, ग आ य क। तो इसे हम अंत जब मिलाएंगे, ए आ इसमें आ जाएगा मात्रा में, तो हो जाएगा गा, यहाँ हो जाएगा यक। क्या हो जाएगा, गायक। उम्मीद है समझ पाए होंगे। इसी तरीके से तोड़ करके आपको समझना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। नए धन इका, क्या है, नए धन इका, यहाँ पर अ है और यहाँ पर ई है, यहाँ पर अ है और यहाँ पर ई है। अ का अ के बाद असमान स्वर आ गया, अ के बाद जब असमान स्वर आएगा तो क्या हो जाएगा, अ का भाई साहब आय ही तो होगा, ठीक है, अ का आय ही तो होगा। तो नए धन इका मतलब नायकिया, क्या हो जाएगा, नायिका हो जाएगा, ठीक है। समझ गए होंगे अच्छे तरीके से। यहाँ पर देखिएगा, अगला उदाहरण देखिएगा, अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करिए। इस पर मैं लिख नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मेरा प्रैक्टिस नहीं, इस वजह से मैं नहीं लिख पा रहा हूँ, कोशिश करता हूँ लिखने का। देखिए पोधन इत्र लिखा गया है, ओ लिखा गया है, यहाँ पर आखिरी वर्ण क्या है, ओ, ठीक है, और वहाँ पर ई है, यहाँ पर ई है। ओ का क्या हो जाएगा, ओ का अव हो जाएगा, ठीक है, ओ का अव हो जाएगा। पोधन इक क्या लिखा गया, पोधन इत्र, पोधन इत्र हो जाएगा प धन अव धन इत्र, धन इत्र क्या हो जाएगा भाई साहब, पोधन अवधन इत्र। तो इसे अब जब आप मिला के पढ़ेंगे प व इत्र क्या हो जाएगा, प व इत्र। तो आप जब इसे मात्रात्मक करेंगे तो हो जाएगा पवित्र, क्या हो जाएगा, पवित्र, ठीक है। इस तरीके से समझने का प्रयास करिएगा, अच्छे से समझिएगा। देखिए यहाँ पर पौधन अन लिखा गया है, क्या लिखा गया है, पौधन अन लिखा गया है। यहाँ पर आखिरी वर्ण औ है, यहाँ पर पहला वर्ण आ है, अ, तो हो जाएगा क्या, औ के बाद असमान स्वर आया तो औ का क्या होता है, आव, क्या होता है, आव, ठीक है। पौधन अन है, ठीक है, तो हो जाएगा पावन, क्या हो जाएगा, पावन। अगर इसी हम, इसी को हम पोधन अन लिख दिए होते, पोधन अन, पवन, पोधन अन मतलब ओ का औ हो जाता। अब जब ओ का औ हो जाएगा तो ये तो मात्रावत हट गया ना, तो हो जाएगा पवन, क्या हो जाएगा, पवन, ठीक है, समझिएगा। आगे लिखा गया है नौ धन इक, क्या है, नाविक, भवधन उक, भावुक, ठीक है। चलिए एक उदाहरण मैंने आपको दिया है, बताइए क्या ये सही है या गलत है। ये आपके आ, मतलब कि जानकारी के लिए है, इसे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा क्या ये सही है कि या गलत है। श्रोधन अन श्रावण है, श्रोधन अन श्रावण, क्या ये सही है या गलत है, या इसका संधि विग्रह सही किया गया गलत किया गया, इसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको थोड़ी सी समस्या होती है तो, तो मेरी भी कुछ समस्याएं थी जिसकी वजह से फेस वाली वीडियो नहीं आई, आगे से आएगी, ठीक है। इस वीडियो को मैनेज करके देखने का प्रयास करिएगा, मैंने अपनी तरफ से पूरी तरीके से कोशिश किया है समझाने के लिए, ठीक है। और अच्छी तरीके से अपना हंड्रेड परसेंट मैं हमेशा देता हूँ, बेहतर को हमेशा बेहतर करने का प्रयास करता हूँ। संसाधन हमारे पास भले ही सीमित हों, लेकिन हमारे हौसले कभी सीमित नहीं हो सकते हैं। हौसलों के बल पर ही आज तीस हज़ार का फैमिली खड़ा किया हूँ। ऐसे आ, मतलब कि हौसला मेरा कभी कमज़ोर नहीं हुआ और जो भी करता हूँ अपनी तरीके से सर्वश्रेष्ठ बेस्ट 110% देने का प्रयास करता हूँ, ठीक है। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और आगे जो व्यंजन संधि है और विसर्ग संधि एक एक वीडियो में निपटा दूंगा, ठीक है। उसके बाद 50 से 60 वीडियो का एक मैं लाइव जो है आपको टेस्ट का आयोजन कर दूंगा, उसमें आपका पूरा का पूरा संधि कवर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी है, लाइक शेयर सब्सक्राइब के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और अपना एक प्यारा सा मोटिवेटेड कमेंट जो हमें मोटिवेट करे आपके लिए और बेहतर करने का, वो कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में टाइप किया करिए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।